हेलो दोस्तों, Gaytri ki rasoi में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, आज हम बनाएँगे छोटी छोटी कचौरियाँ। कचौरियाँ बनाने के लिए मैंने ये 300 gram maida ले लिया है। तो अब इसमें हम सामान डाल लेते हैं। तो ये मैं नमक डाल दूँगी स्वाद अनुसार और इसमें हम अब अजवाइन डाल देंगे। तो ये चौथाई चम्मच अजवाइन है दोस्तों। अब इसी के साथ हम तेल डाल देंगे। तो ये मैंने चार बड़े चम्मच तेल डाला है। तो हम सारी चीज़ों को मिला के इनको आटे को गूंद लेंगे। तो दोस्तों, आटे का हमें टाइट मतलब कड़ा डो लगाना है, क्योंकि हम कचौरी बनाएँगे तो थोड़ा सा टाइट ही डो रखेंगे। तो अगर हम आटा, आटे को रेस्ट करने के लिए रखेंगे तो आटा हमारा मुलायम पड़ जाएगा, तो इसीलिए हम आटे को बिल्कुल टाइट गूंदेंगे। तो दोस्तों, हमारा आटा गूंद गया है। अब इसको हम रख देते हैं, तब तक हम बाकी की सामग्री ले लेते हैं। तो दोस्तों, मैंने इसको साइड में रख दिया। ये करीब पंद्रह मिनट तक हमारा आटा रखा रहेगा। तब तक मैंने ये सारी सामान, प्याज, hari mirch, Hara Dhaniya, दोस्तों चार बड़े आलू ले लिए हैं और ये मूंगफली ले ली है चार चम्मच। तो मूंगफली को हम थोड़ा दरदरा कूट लेंगे। तो अगर आपके पास अदरक कूटने वाला है तो इससे कूट लीजिए, नहीं मिक्सी है तो मिक्सी में थोड़ा सा चला दीजिए। तो इसको हमें ज़्यादा फाइन नहीं करना, दरदरा ही रखना है दोस्तों। तो आप देख सकते हैं मैंने कैसे इसको कूट लिया।
तो अब हम इसे भी साइड रखेंगे। तो मैंने अदरक और लहसुन को ग्रेट करके ले लिया है। तो मैं ये आलू को आलू मैशर से मैश कर लूँगी। आलू, सारे आलू को तोड़ के बारीक कर लूँगी इसको। तो मैंने सारे आलूओं को फोड़ लिया है। मैंने कढ़ाई चढ़ा दी, कढ़ाई में तेल डाल दिया। मैं चौथाई चम्मच जीरा डालूँगी। जीरे को थोड़ा सा चटकने दूँगी। उसके बाद hari mirch डाल देंगे इसमें। जीरा हमारा चटक गया तो हम hari mirch डाल देंगे। तो हमारी hari mirch हो गई तो थोड़ी सी हींग ले लीजिए दोस्तों, उसको भी डाल दीजिए दो चुटकी। अब हम इसमें adrak lahsun डाल देंगे ग्रेट किया हुआ। इसको भी चला के भून लेंगे, फ्राई कर लेंगे थोड़ा सा। तो अब हम इसमें आलू डालेंगे।
आलू डाल के इसको मिला दीजिए सारे आलू को अच्छे से मसाले में। अब इसमें चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे और चौथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे और आधी चम्मच के करीब मैंने धनिया पाउडर डाल दिया और स्वाद अनुसार नमक डाल दिया। तो दोस्तों नमक आप हिसाब से डालना, क्योंकि नमक हमने मैदे में भी डाला है तो अपने हिसाब से आलू में डाल देना ताकि हमारा नमक ज़्यादा ना हो। तब मैं प्याज को भी डाल दूँगी, हरी धनिया भी डाल दूँगी। इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिला देंगे। तो इस टाइम दोस्तों गैस को थोड़ा सा धीमा ही रखना है, ज़्यादा तेज़ नहीं है करना है। अब मैंने इस टाइम गैस को थोड़ा सा तेज़ कर दिया है, मीडियम से थोड़ा सा ज़्यादा। तो इन सारी चीज़ों को हम मिला देंगे। अब हम मूंगफली भी इसी टाइम इसमें डाल देंगे। और मूंगफली डालते ही दोस्तों गैस को बिल्कुल तेज़ कर दीजिए। तो सब हमारा आलू मिक्स हो गया है। तो इसको हम प्लेट में निकाल के ठंडा करने के लिए रख देंगे। तो इसको प्लेट में निकाल के फैला दीजिए प्लेट में ही। जब तक आप रोटी बेलेंगे, मैदे की रोटी बनाएंगे, तब तक ये ठंडा हो जाएगा। तब हम आटा देख लेते हैं, चेक कर लेते हैं। हमारा आटा बहुत बढ़िया फूल गया दोस्तों। देखिए कितना सॉफ्ट आटा हम मतलब गूंदे थे और कितना सॉफ्ट हो गया, कितना कड़ा गूंदे थे, कितना सॉफ्ट आटा हो गया। तब आटे की हम छोटी छोटी टिकिया बना लेते हैं। छोटी छोटी हम पहले लोई काट लेंगे। तो इसी तरह हम सारे आटे की लोई काट लेंगे। इसको ढक के रख देंगे। ढक के रखने से दोस्तों हमारा आटा सूखेगा नहीं, हम, हमें जैसे जैसे ज़रूरत पड़ेगी तो हम ढक्कन उठा के ले लेंगे। तो ये चार चम्मच के करीब मैंने maida ले लिया। मैदे में अब हम पानी डाल देंगे। पानी डाल के इसको हम पतला सा पेस्ट बना लेंगे। तो पानी थोड़ा थोड़ा करके डालें। तो आप देख सकते हैं दोस्तों हमारे मैदे में गांठ सी लग रही थी, तो मैंने एक छन्नी की सहायता से मैदे को छान दिया ताकि हमारे मैदे में बिल्कुल भी गांठ ना रहे और बढ़िया स्मूथ सा पेस्ट तैयार हो गया। तो इसे न ज़्यादा गाढ़ा रखना है, न ज़्यादा पतला ही रखना है। तब इसको हम उसी कटोरी में निकाल लेंगे। अब इसको भी हम साइड कर लेंगे। तो अब हम रोटी बना लेते हैं। पतली सी रोटी, नॉर्मल रोटी जो होती है उससे हम पतला ही बनाएंगे। तो सूखा आटा लगा के पतली सी रोटी बना लीजिए।
ये मैंने मैदे का ही परथन लगाया है, आटे का नहीं लगाना है। सूखा मैदा ही हम इसमें लगाएँगे, लगाते हुए इसको बेल लेंगे। तो दोस्तों हम इसमें आलू डाल देंगे। तो दोस्तों मैंने इसमें दो चम्मच आलू डाला है और इसको अच्छे से पूरे में फैला देंगे सारी रोटी पे। हम पूरी रोटी पे इसको आलू को पतला पतला लेयर लगा देंगे। तो हमारी मतलब रोटी में आलू लग चुका है। तो इसको देखिए मैं कैसे मोड़ रही हूँ, फोल्ड कर रही हूँ, रोल बना रही हूँ। इसी तरह आप भी बना लीजिए। तो दोस्तों ये साइड में थोड़ा सा आलू को हल्का हल्का दबा देंगे और इसमें हम पानी लगा के रोल को चिपका देंगे। तो मैंने पानी लगा के रोल को चिपका दिया। इसको थोड़ा सा घुमा के रोल पतला कर देंगे, साइड निकाल देंगे हम इसके और इसको छोटी छोटी काट लेंगे छोटे आकार में। तो हमारी मिनी कचौरी बनती है दोस्तों, बहुत ही टेस्टी बनती हैं, आप ज़रूर बनाइए। देखिए कितनी अच्छी लग रही है अभी इसे देखने में। तो इसी तरह मैं और भी बना लेती हूँ। तो दोस्तों एक चीज़ का ध्यान रखें, रोटी हमारी मोटी बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए, पतली ही रहनी चाहिए, तभी आपकी बहुत बढ़िया कचौरी बनती है। तो हम इसको भी उसी तरह रोल बना, मोड़ते हुए रोल बना देंगे। तो इसमें मैंने साइड छोड़ दिया था, तो हमें पानी लगाने में बहुत ही आसानी हो गई, बहुत ही अच्छे से चिपक भी गया। इसके भी हम साइड निकाल देंगे और उसी तरह हम इसको भी कट कर देंगे। तो दोस्तों इसी तरह हम सारी बना के रख देंगे। उसके बाद हम फ्राई कर लेंगे। तो हम एक प्लेट में ले लिए हैं, इसको हम कढ़ाई चढ़ा दिए हैं, कढ़ाई में तेल डाल देंगे। दोस्तों हमें इसे डीप फ्राई नहीं करना, अगर आप डीप फ्राई करना चाहते तो डीप फ्राई करिए, मैं इसको सैलो फ्राई करूँगी, तो इसीलिए मैंने थोड़ा सा तेल लिया। तो पेस्ट को हम हिलाते हुए चला देंगे अच्छे से, ताकि क्योंकि हमारा पेस्ट काफ़ी देर से रखा था तो नीचे मैदा बैठ जाता है। तो इसको चम्मच से चलाने के बाद ही इसको टिकिया को, हमारी कचौरी को इसमें डीप करके फिर तेल में डाल दें। तो देख लीजिए मैं कैसे डाल रही हूँ। डीप करके मैदे में, पेस्ट में डीप करके थोड़ा सा हल्का सा इसे में गिरने दीजिए, जो हमारा मैदा लग जाता है, इससे हमारा तेल ख़राब नहीं होता है। तो देखिए मैंने सारा डाल दिया। इसको उलटते पलटते हम पका लेंगे। पलटने में हमें बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होती, बहुत आराम से पलट जाती है। तो पहले हम बीच की पलट देंगे जो मैंने पहले डाली थी।
तो दोस्तों इसी तरह हम उलट पलट के सारी कचौरियाँ हम फ्राई कर लेंगे। और थोड़ा धीमी आंच में ही फ्राई करना दोस्तों, क्योंकि इन्हें हमें अंदर तक पकाना है। तेज़ आंच पे करेंगे फ्राई तो ऊपर से पक जाएंगी और अंदर से ये कच्ची रह जाएंगी। तो देख सकते हैं हमारी कचौरियों का कलर कितना प्यारा आया है। इसी तरह हम और भी पका लेंगे। सारी कचौरियाँ इसी तरह हम डाल के कढ़ाई में धीमी आंच में पका लेंगे। थोड़ा सा टाइम लगता है दोस्तों, कोई बात नहीं, बहुत ही बढ़िया कचौरियाँ हमारी बनती हैं। तो मैंने सारा फ्राई कर लिया दोस्तों। अब इनको हम एक प्लेट में सर्व करेंगे। तो दोस्तों ये मैंने प्लेट में निकाल ली और कचौरियों के साथ मैंने ये टमाटो केचप लिया है और ये मेयोनीज़ लिया है। तो दोस्तों मेयोनीज़ के साथ बहुत ही अच्छी लगती हैं, मुझे तो बहुत अच्छी लगती है, एक बार ज़रूर ट्राई करें। दोस्तों देखिए मैं तोड़ के भी दिखा रही हूँ। दोस्तों अगर मेरा वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिए, कमेंट करिए, सब्सक्राइब करिए। बाय दोस्तों।